Hello friends, welcome back to my channel cook with Pihu में आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है। मीठा खाना सभी को पसंद आता है, छोटों से लेकर बड़ों तक। तो इसीलिए आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ shahi sweet toast recipe. Recipe बहुत ही मज़ेदार है फ्रेंड्स, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलना। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं।
Shahi sweet toast बनाने के लिए सबसे पहले हम chashni बना लेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई में एक कटोरी शक्कर ली है। अब इसमें डाल देंगे एक कप पानी और इसे हमें मिक्स करना है और गैस पे रख देना है। गैस का फ्लेम मीडियम रखना है। तो मैं ये वाले टोस्ट यूज़ कर रही हूँ फ्रेंड्स, आपके घर में जो भी टोस्ट हैं आप यूज़ कर सकते हो, चाहे तो आप ब्रेड भी यूज़ कर सकते हो। तो हमें इसे फ्राई करना है। तेल गर्म हो जाने पर हम इस टोस्ट को एक एक करते हुए हल्का सा गोल्डन कलर आने तक फ्राई करेंगे। तो गैस का फ्लेम हमें मीडियम टू लो रखना है फ्रेंड्स, तो यही कलर हमें चाहिए। अगर आप ब्रेड का यूज़ करते हो तो सेम प्रोसेस ब्रेड के लिए भी है। तो बस इसे हम दोनों साइड से पलटते हुए गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। इसी तरह से हम सभी टोस्ट को या तो सभी ब्रेड को फ्राई कर लेंगे। याद रहे गैस का फ्लेम हमें लो टू मीडियम रखना है ताकि इसका कलर हमें गोल्डन चाहिए, ब्राउन नहीं। तो बस हमारे सभी टोस्ट यहाँ पर फ्राई हो चुके हैं। तो अब हम इसे निकाल लेंगे। शुगर अच्छे से मेल्ट हो चुकी है, तो chashni हमें तार वाली नहीं चाहिए, शुगर बस मेल्ट हो जाए, बस इतना ही। तो हमारे सभी टोस्ट यहाँ पे फ्राई हो चुके हैं, हल्का सा गोल्डन कलर आ चुका है। तो बस हमें ऐसे ही चाहिए थे और ये भी थोड़ा कड़क भी हो चुके हैं। तो हम अब गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। Chashni को चलाते हुए इसे नॉर्मल और रूम टेम्परेचर पर ठंडा कर लेंगे, क्योंकि chashni हमारी हल्का सा गर्म होना ज़रूरी है। तो हम इसे ठंडा कर लेंगे क्योंकि chashni हमारी बहुत ज़्यादा गर्म है। तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स, chashni ठंडी हो चुकी है। तो हम इसमें डाल देंगे टोस्ट जो हमने फ्राई किए थे। अगर आप ब्रेड का यूज़ करते हो तो ब्रेड को भी इसी तरह से डाल के निकाल लेना है। तो फ्रेंड्स, आप chashni के बदले दूध का भी यूज़ कर सकते हो। तो दूध और शक्कर की जो क्वांटिटी है हमें सेम लेना है। आप उसमें इलायची पाउडर भी मिक्स कर सकते हो। तो मैं बस शुगर सिरप यूज़ कर रही हूँ, यानी कि chashni। तो हम इस तरह से सभी टोस्ट को chashni में डिप करते हुए निकाल लेंगे। और अगर हम ज़्यादा देर chashni में इस टोस्ट को डुबा के रखेंगे तो टोस्ट गल सकते हैं। तो बस हमें इसे डिप करके निकाल लेना है। तो मैं इसके ऊपर थोड़ा सा शुगर सिरप यानी कि chashni डाल रही हूँ। अब मैं इसके ऊपर ग्रेट कर रही हूँ हल्का सा बादाम और काजू। चाहे तो आप इसके ऊपर चॉप पिस्ता, बादाम, काजू भी इसके ऊपर डेकोरेट कर सकते हो, जैसे भी आपकी इच्छा। और इसे हमें फ्रिज में रखना है।
कम से कम एक से दो घंटे के लिए। और जब एक से दो घंटे के लिए आप ऐसे सर्व करोगे या तो खाओगे तो ये बहुत ही बढ़िया लगेगी। यानी मीठा और ठंडा खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सबको पसंद आएगा। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना, बच्चों को ख़ास तौर पे ज़्यादा पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करना और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना। तो इस मज़ेदार सी रेसिपी आपको कैसे लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। Thank you.